प्रश्न बीस, यदि px बराबर x cube plus k x square plus h x plus छः और x plus एक तथा x minus दो पी एक्स के गुणनखंड हैं तो h और k का मान ज्ञात करें। तो px बराबर क्या दिया है, px बराबर दिया है x cube plus k x square plus h x plus छः। पी एक्स बराबर दिया है x cube plus k x square plus h x plus छः, ठीक है, ये दिया हुआ है। अब लिखेंगे यहाँ पे चूंकि x plus एक, x plus एक पी एक्स का, पी एक्स का एक गुणनखंड है, तो x plus एक क्या है, पी एक्स का एक गुणनखंड है, ये दिया हुआ है पी एक्स, तो पी एक्स बराबर x cube plus k x square plus h x plus छः है, तो x plus एक किसका गुणनखंड है, इसका, इस बहुपद का, ठीक है, ये दिया हुआ है। तो लिखेंगे चूंकि x plus एक पी एक्स का एक गुणनखंड है, अतः गुणनखंड प्रमेय से, गुणनखंड प्रमेय से p minus एक, p minus एक बराबर शून्य। ये कहाँ से आ गया माइनस एक, देखिए x plus एक का शून्य क्या होगा, माइनस एक, क्योंकि x के जगह पे माइनस एक रखेंगे तो शून्य आ जाएगा, माइनस एक और प्लस एक। तो ऐसे भी देखिए x plus एक बराबर शून्य लिखेंगे तो x बराबर क्या आएगा, माइनस एक आएगा। तो x plus एक का शून्यक हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, तो x plus एक का शून्यक होगा माइनस एक। तो यहाँ पे देखिए प्लस एक है तो इसका शून्यक माइनस एक होगा, अगर यहाँ पे माइनस एक होता तो इसका शून्यक क्या होता, प्लस एक, ठीक है। तो यहाँ पे हम p minus एक बराबर शून्य लिख लेंगे, यानी x plus एक पी एक्स का एक गुणनखंड है तो गुणनखंड प्रमेय से हो जाएगा p minus एक बराबर शून्य। अब क्या करेंगे, तो इस बहुपद में यानी पी एक्स में देखिए जहाँ जहाँ पे x है वहाँ पे माइनस एक रखेंगे, क्योंकि x plus एक का शून्यक माइनस एक आया है, तो x cube है तो x के जगह पे माइनस एक लिख लेते हैं। तो माइनस एक का घात तीन प्लस के, फिर x आ गया तो x के जगह पे क्या लिखेंगे, माइनस एक, तो माइनस एक का घात दो प्लस एच, फिर x आ गया तो x के जगह पे माइनस एक लिखेंगे, प्लस छः बराबर शून्य लिख लेंगे, क्योंकि p minus एक बराबर क्या है, शून्य है। तो इस तरह लिख लिए हैं, जहाँ पे x था वहाँ पे माइनस एक रख लेंगे। अब माइनस एक का घात तीन क्या होगा, माइनस एक प्लस माइनस एक का वर्ग हो जाएगा एक, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो के गुना एक के हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए प्लस माइनस माइनस यानी माइनस एच लिख लेंगे, ठीक है, माइनस वन गुना plus h minus h plus छः बराबर शून्य, इस तरह लिख लेंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया, के माइनस एच छः में से एक गया पाँच प्लस पाँच बराबर शून्य, इस तरह से देखिए के माइनस एच और छः में से एक घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा। तो k minus h, k minus h बराबर कितना आ गया, माइनस पाँच। इसको हम पहला समीकरण लिख लेंगे, ठीक है, पहला समीकरण यानी ये हो गया पहला समीकरण, के माइनस एच बराबर माइनस पाँच। अब अब लिखेंगे पुनः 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 x minus दो, x minus दो, x minus दो भी पी एक्स का, पी एक्स का एक गुणनखंड है, गुणनखंड है। तो देखिए x minus दो भी पी एक्स का गुणनखंड है, ठीक है, x plus एक और x minus दो दोनों पी एक्स का गुणनखंड है, तो हम लिखेंगे पुनः x minus दो भी पी एक्स का एक गुणनखंड है। अतः गुणनखंड प्रमेय से, गुणनखंड प्रमेय से क्या हो जाएगा, पी दो बराबर शून्य। तो पी दो कहाँ से आया, ये दो कहाँ से आया, देखिए x minus दो का शून्य क्या होगा, दो होगा, क्योंकि x के जगह पे दो रखेंगे तो दो में से दो घटाएंगे क्या आएगा, शून्य आएगा। तो x minus दो का शून्यक हो गया दो, तो इसलिए p दो लिखे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे माइनस दो है तो माइनस दो है तो इसका शून्यक होगा प्लस दो, अगर यहाँ पे प्लस दो होता तो माइनस दो होता इसका शून्यक। तो x minus दो भी पी एक्स का एक गुणनखंड है, तो गुणनखंड प्रमेय से क्या होगा, p दो बराबर शून्य।
अब यहाँ पे देखिए जो पी एक्स बराबर कितना था, x cube plus k x square plus h x plus छः। अब जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे दो रखेंगे, ठीक है, जहाँ जहाँ पे एक्स है इस, इस बहुपद में जिसको कि पी एक्स पी एक्स के बराबर दिया हुआ है, तो जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे आप दो रखेंगे। तो देखिए तो एक्स क्यू है यानी दो का घात तीन प्लस के एक्स स्क्वायर है यानी के गुना दो का स्क्वायर प्लस एच गुना दो प्लस छः बराबर शून्य लिख लेंगे, क्योंकि पी दो बराबर शून्य है। तो दो का घन क्या होगा, दो दूना चार, चार दूना आठ प्लस दो का वर्ग चार, तो चार के लिख लेंगे, प्लस दो गुना एच दो एच प्लस छः बराबर शून्य, ठीक है। तो चार के प्लस दो एच, चार के प्लस दो एच प्लस चौदह बराबर शून्य, चार के प्लस दो एच प्लस चौदह बराबर शून्य हो जाएगा। चौदह कहाँ से आया, तो आठ और छः को जोड़ लिए तो आठ छः चौदह, तो चार के प्लस दो एच बराबर क्या हो जाएगा, माइनस चौदह। चौदह को इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा। अब यहाँ पे दो दो कॉमन ले लेंगे, दो कॉमन ले लेंगे तो दो के प्लस एच हो जाएगा। देखिए दो से कट रहा है, दो दूना चार, दो गुना एक दो, दो कॉमन ले लिए तो दो के प्लस एच हो गया कोष्टक के अंदर, बराबर क्या हो गया, माइनस चौदह। तो दो के प्लस एच, दो के प्लस एच बराबर हो जाएगा माइनस चौदह बटा दो। दो को इधर लाएंगे तो भागा में हो जाएगा, ये दो यहाँ पे गुना में है, दो से चौदह को काट देंगे यानी कितना आ गया सात, तो दो के प्लस एच बराबर आ गया सात। तो इसको हम दूसरा समीकरण लिख लेंगे, ठीक है, दूसरा समीकरण। पहला समीकरण क्या आया था, के माइनस एच बराबर माइनस पाँच। देखिए पहला समीकरण आया था के माइनस एच बराबर माइनस पाँच, दूसरा समीकरण आ गया दो के प्लस एच बराबर माइनस सात, माइनस है यहाँ पे देखिए तो माइनस सात हो गया, दो सत्ते चौदह और यहाँ माइनस है तो माइनस सात हो गया, ठीक है। अब लिखेंगे अब पहला जोड़ दूसरा से, यानी पहला और दूसरा को जोड़ देंगे, पहला समीकरण और दूसरा को जोड़ेंगे दूसरा समीकरण को। तो पहला समीकरण है के माइनस एच बराबर माइनस पाँच, यह है पहला समीकरण। दूसरा समीकरण आया दो के प्लस एच दो के प्लस एच बराबर माइनस सात, इसको जोड़ना है अब, ठीक है। तो देखिए दो के प्लस के तीन के हो गया, प्लस एच और माइनस एच शून्य आ जाएगा, इसको काट देंगे तो तीन के बराबर हो गया माइनस बारह, तीन के बराबर क्या हो गया माइनस बारह। तो लिखेंगे चूंकि तीन के बराबर माइनस बारह तो के बराबर कितना आ जाएगा, अतः के बराबर माइनस बारह बटा तीन, तीन इधर आएगा भागा में हो जाएगा, यानी तीन चौक बारह यानी माइनस चार, तो के बराबर कितना आएगा माइनस चार, के बराबर कितना आ गया माइनस चार। अब एच का भी मान लाना है तो लिखेंगे यहाँ पे, अब के का मान के बराबर माइनस चार पहला में रखने पर, के बराबर माइनस चार पहला में रखने पर, अब देखिए के बराबर कितना आ गया माइनस चार, तो पहला समीकरण में अब हम के बराबर माइनस चार रखेंगे। तो पहला समीकरण क्या है, पहला समीकरण है के माइनस एच बराबर माइनस पाँच, ये है पहला समीकरण, ठीक है। तो के बराबर कितना आया माइनस चार, तो के के जगह पे माइनस चार लिख लेंगे, तो माइनस चार माइनस एच बराबर हो जाएगा माइनस पाँच, ठीक है। तो माइनस एच बराबर हो गया माइनस पाँच प्लस चार, तो माइनस देखिए के के जगह पे माइनस चार लिखे हैं क्योंकि के बराबर आया है माइनस चार, तो माइनस चार माइनस एच बराबर माइनस पाँच, तो माइनस एच बराबर क्या हो जाएगा माइनस पाँच प्लस चार, तो माइनस एच बराबर हो जाएगा माइनस पाँच प्लस चार हो जाएगा माइनस एक, यानी एच बराबर, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो एच बराबर हो गया एक, ठीक है, एच बराबर एक हो गया। तो लिखेंगे अतः, अतः एच बराबर, तो एच और के का मान निकालना था तो एच बराबर एक आ गया, एच बराबर एक कॉमा के बराबर माइनस चार, के बराबर कितना आया माइनस चार, तो इसका उत्तर देखिए आ चुका है एच बराबर एक और के बराबर माइनस चार। तो इस तरह से प्रश्न बीस हल करेंगे।